टीवी आक्टर देबीना बेनर जी भले ही छोटे परदे से दूर हो लेकिन उनकी फैन फॉलॉइंग टाइम के साथ सिर्फ बढ़ ही रही है एक्टरस अपनी जिन्दगी से जुड़ी सारी पलपल की अपडेट्स अपनी फैन्स के साथ शेयर करती है वो व्लॉग्स भी बनाती है और अपने इंस्टा हैंडल पर भी काफी आक्टिव रहती है अब एक्टरस से जुड़ी एक और खबर सामने आई है जिसे सुनकर फैन्स काफी परेशान है देबीना बेनर जी इन्फलेंजा बी वाइरस से संकरिमित हो गई है तो आईए जानते हैं फिलहाल उनका हेल्थ अपडेट क्या है वेल्टेबीना बेनर जी हाल ही में अपनी फैमली के साथ श्रीलंका गई थी श्रीलंका से वापस आने के बाद वो कुछ दिनों से बीमार थी चेक अप कराने के बाद पता चला कि उनको फ्ल्यू हो गया है हलाकि गुर्मी चौधरी और उनकी दोनों बेटियां लियाना और दिवी शा सेफ हैं और एक्ट्रेस भी अभी रिकवरी पर है वेल देवीना के स्पोक्स परसन ने एक स्टेटमेंट जारी कर इसकी जानकारी दी स्टेटमेंट के मताबिक वो बताना चाहती है कि देवीना ठीक हो रही है और अच्छे से एहतियाद भी बरत रही है और हेल्दी खाना खा रही है, अपने बच्चों से दूर रहकर उनकी देखवाल कर रही है और जल्दी ठीक होकर फिर से वापस लोटने की तैयारी में है देविना ने भी अपने इंस्टा हैंडल पर इसकी जानकारी थी, उन्होंने एक स्टोरी शेयर की और बताया कि वो अपनी बच्चियों से दूर है, उन्हें बुखार और कफ जैसे लक्षन फिलाल है विल आपको बता दे कि वेलेंटाइन्स डे के मौके पर देविना बेनर जी अपने पती गुर्मी चौधरी और बेटियों के साथ श्रीलंका गई थी, देविना और गुर्मीत का बेटियों के साथ ये पहला इंटरनेशनल ट्रिप था रामायन की सीता का करदार निभाज रुकी देविना ने अपनी फैमिली के साथ श्रीलंका में खूब मस्ती की थी, जिसकी जलक उन्होंने अपने व्लॉक्स के जरीए फैंस को दिखाई भी थी, लेकिन फिलाल फैंस उनके जल्दी ठीक होने के लिए प्रे कर रहे हैं, फिल दोनों ही बेटियां बड़ी प्यारी है, लोगों को अच्छा लगता है कि देविना का बॉंड अपनी बच्चियों के साथ अभी से कितना प्यारा है, फिलाल आपको बता दे कि देविना कोई भी शो नहीं कर रही है, और सारा फोकस उनका उनकी बेटियों पर ही है, तो हम भी देविना के जल्द ठीक होने की काम ना करते हैं, इस वीडियो में फिलाल इतना ही, कॉमेंट सेक्षन में अपनी राय जरूर दीजेगा, इसी के साथ टीवी और बॉलिवूड से जूरी तमाम अब्डेट्स के लिए देखते रहे हैं, और अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पेश पर देख रहे हैं, तो वहाँ भी हमेज़ जरूर फॉलो कीजेगा